सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा सलाम एंड नमस्कार। कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं Affan Khan स्वागत करता हूं दोस्तों आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आप भी किसी नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं, अगर आपको वहां पर सक्सेस होना है, अगर आपको वहां पर सफल होना है तो ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर ऐसे कौन से टिप्स हैं, ऐसे कौन से पॉइंट हैं जो आपको सक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे 7 ऐसे पॉइंटों के बारे में जो आपको नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर सक्सेस कर सकते हैं। 7 step in success network marketing industry. तो सबसे पहला दोस्तों मैं अगर बात करूं तो वो है यूज the product. अगर आप किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री को ज्वाइन कर लिए हैं तो वहां पर हमको करना क्या है, सबसे पहले जो भी उस इंडस्ट्री का प्रोडक्ट है वो हमको खुद को यूज करना होगा। मैं आज देखता हूं बहुत सारे लोगों को कि वो नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर ज्वाइन तो कर लेते हैं, बट जो प्रोडक्ट उस कंपनी के अंदर होता है वो अपने खुद के प्रोडक्ट को यूज ही नहीं करते हैं। ज्वाइनिंग तो कर लिए हैं लेकिन वो जो प्रोडक्ट है वो अभी भी मार्केट के प्रोडक्ट को यूज कर रहा है। ये सबसे बड़ा जो है वो इफेक्ट पड़ जाता है नेटवर्क मार्केटिंग में असफल होने का। जब आप काम करेंगे तो आप लोगों को क्या बताएंगे कि आप मेरी कंपनी के प्रोडक्ट यूज़ कीजिए अगर आपको सक्सेस होना है, मैं प्रोडक्ट यूज़ करता हूं दूसरी कंपनी के, आप मेरी कंपनी के यूज़ कीजिए। क्यों मेरे भाई, वो इंसान आप पे भरोसा क्यों करेगा? क्योंकि जब आप मार्केट के प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं और जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उसके प्रोडक्ट को यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो अगर आपको सक्सेस होना है तो दोस्तों सबसे पहले आपको खुद को प्रोडक्ट को यूज़ करना होगा, जिससे आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा कि हाँ मेरे प्रोडक्ट के अंदर वाकई में क्वालिटी है कि नहीं है, मेरा प्रोडक्ट बेस्ट है कि नहीं है, इस प्रोडक्ट के क्या फ़ायदे हैं, क्या बेनिफिट है, तभी तो आप लोगों को बता सकते हैं। तो दोस्तों आपको अपनी कंपनी के खुद के प्रोडक्ट खुद को यूज़ करने चाहिए। अगर आप भी अपने मन के अंदर झांक के देखेंगे और अपने आप से सवाल पूछेंगे क्या जिस इंडस्ट्री में, जिस नेटवर्क मार्केटिंग में आप काम कर रहे हैं उसके प्रोडक्ट आप यूज़ करते हैं कि नहीं करते हैं, तो हो सकता है 1% लोग ऐसे हो, बाकी 99% लोग ऐसे हैं जो खुद के प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करते हैं। दोस्तों एक बात बताइए, जब आप स्टार्ट किए हैं और आपकी टीम भी थोड़ी बड़ी हो गई है या होने वाली है, जब वो आपके डाउनलाइंस आपको देखेंगे कि हमारे जो अपलाइंस हैं वो अपनी कंपनी के प्रोडक्ट को यूज़ नहीं करते, मार्केट से जाते हैं प्रोडक्ट खरीद के लेकर आते हैं, दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, तो वो इंसान क्यों यूज़ मतलब प्रोडक्ट को यूज़ करेगा? तो सबसे पहले खुद को यूज़र बनना पड़ेगा, अपनी कंपनी के खुद के प्रोडक्ट को यूज़ करना पड़ेगा। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट है, यानी कि यूज़ the product.
दूसरे अगर मैं बात करूं तो वह है शेयर the product, यानी कि दूसरे लोगों को अपने प्रोडक्ट को शेयर भी करना होगा, यानी कि लोगों तक उस प्रोडक्ट को पहुंचाना होगा। लेकिन दोस्तों क्या है ना कि लोग पैसा कमाते, मतलब कमाना तो चाहते हैं, लेकिन प्रोडक्ट को सेल नहीं करना चाहते हैं, शेयर नहीं करना चाहते हैं, शर्माते हैं कि अगर मैं किसी इंसान को प्रोडक्ट शेयर करूंगा, प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा तो लोग क्या बोलेंगे, अरे तू वो ये क्रीम पाउडर बेचने वाला काम करना स्टार्ट कर दिया है, या मतलब जोड़ने वाला काम स्टार्ट कर दिया है, ये इस तरह के प्रोडक्ट बेचने वाला काम स्टार्ट कर दिया है, तो दुनिया में कोई और काम नहीं मिला, बेचने का काम मिला है। तो इस तरह की जो फीलिंग होती है वो उनके अंदर आती है। वो अपने प्रोडक्ट को दूसरे लोगों को शेयर करने से शर्माते हैं, डरते हैं, घबराते हैं कि अगर मैं लोगों से प्रोडक्ट शेयर करूंगा, बताऊंगा तो वो लोग मेरी मजाक बनाएंगे। तो दोस्तों ऐसे नहीं है, अपने प्रोडक्ट को आपको दूसरे लोगों को शेयर करना पड़ेगा, उनको भी यूज़र बनाना पड़ेगा और उनको बताना पड़ेगा कि इस कंपनी के प्रोडक्ट का ये बेनिफिट है, उसको बेनिफिट बताने पड़ेंगे कि आपको कितना इसमें मार्जिन मिलेगा, इस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, इसकी खासियत क्या है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदे होते हैं, यानी कि दूसरे लोगों को प्रोडक्ट को आपको शेयर भी करना होगा। तो तीसरा पॉइंट दोस्तों अगर मैं बात करूं तो वो है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है मेकिंग लिस्ट। यानी कि अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर कदम रख दिए हैं और काम करना स्टार्ट कर दिए हैं तो सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट जो काम है वो है मेकिंग ऑफ लिस्ट, यानी कि आपको लिस्ट बनानी होगी। देखिए लिस्ट भी दोस्तों बहुत तरह की होती है। आप जैसे सब्जी मतलब खरीदने जाते हैं, मार्केट जाते हैं, ब्याह शादी करते हैं, कोई फंक्शन करते हैं, तो वहाँ पर आप लिस्ट तैयार करते होंगे किन मेहमानों को बुलाना है, यानी कि कितने लोगों को बुलाना है, कितने लोगों का इंतजाम है, क्या क्या सामान आना, क्या क्या व्यवस्था करनी है, ये सारी लिस्ट आप तैयार करते होंगे। तभी वो जो प्रोग्राम है, जो फंक्शन है, वो सही तरीके से सक्सेस होता होगा। अगर आपको भी नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर सक्सेस होना है, यहाँ पर आपको सपने पूरे करने हैं और उन मुकाम को हासिल करना है जो आप अपने कभी सपनों में देखे हैं, तो दोस्तों मेकिंग ऑफ लिस्ट यानी कि आपको लिस्ट तैयार करनी होगी। एक बहुत ही साफ सुथरी सुंदर तरीके से, अच्छे तरीके से एक लिस्ट बनानी होगी। लिस्ट बनाने का तरीका आपको ज़रूर आता होगा कि आपको लिस्ट कैसे बनानी है, क्योंकि मेरे भाई लिस्ट जो होता है ना, जैसे मान लीजिए किसी कारखाने फैक्ट्री में जब माल तैयार होता है ना, तो उसके अंदर जो रॉ मटेरियल आता है, जो कच्चा माल आता है, फिर उसके बाद माल तैयार होता है। तो हमारे नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर ये जो लिस्ट है ये कच्चा माल है। आपको 100% लिस्ट बनानी ही बनानी है अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं। तो क्या दोस्तों आपने लिस्ट बनाई है? आपने अपने सवाल पूछिए, क्या मैं अगर सक्सेस होना चाहता हूँ तो क्या मेरे पास में लिस्ट है कि मुझे किन लोगों से बात करनी है, किन लोगों को अप्रोच करना है, किन लोगों को बिजनेस प्लान दिखाना है, किन लोगों से मिलना है, किन लोगों को भाई साहब जाने के बाद अपने प्रोडक्ट शेयर करने हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको रिकॉर्ड रखनी पड़ेंगी। लेकिन बहुत सारे लोग होते क्या हैं कि मुझे लिस्ट बनाने की ज़रूरत क्या है, मेरे तो दिमाग में लिस्ट बना हुई है, मेरे मोबाइल फ़ोन में लिस्ट बनी हुई है, मैं सबको जानता हूँ, मुझे किन लोगों को ज्वाइन कराना है, कौन लोग ज्वाइन करेंगे कौन लोग नहीं करेंगे, सारे मेरे दिमाग में और मेरे मोबाइल फ़ोन में है। और वो ये सोच के लिस्ट नहीं बनाते हैं, तो सबसे घटिया बात है। तो आपको मेकिंग ऑफ लिस्ट 100% आपको लिस्ट बनानी ही बनानी होगी। तो दोस्तों अगला पॉइंट जो है वो है दोस्तों इन्विटेशन, यानी कि आपको लोगों को इन्वाइट करना होगा अपने बिजनेस के लिए, उनको बिजनेस अपॉर्चुनिटी बतानी होगी। अगर आपका सेमिनार चल रहा है, आपका बिजनेस प्रेजेंटेशन चल रहा है, तो बिजनेस प्रेजेंटेशन के लिए उनको इनवाइट करना होगा, अपना प्लान उनको शेयर करना होगा, प्लान दिखाना होगा, कंपनी के बारे में बताना होगा, कंपनी के अबाउट के बारे में उनको बताना होगा, यानी कि लोगों को इन्वाइट करना होगा। अगर आप लोगों को इन्वाइट नहीं करेंगे, क्योंकि दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग जो बिजनेस है वो लोगों का बिजनेस है, यानी कि अगर आप लोगों को इनवाइट नहीं करेंगे तो आप सक्सेस कैसे होंगे। यानी कि ये इनविटेशन ये भी बहुत ज़रूरी है नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर सक्सेस होने के लिए। लोग क्या होते हैं, ज्वाइन कर लिए, कुछ लोग अपलाइन के भरोसे बैठे हैं और कुछ लोग डाउनलाइन के भरोसे बैठे हैं कि मेरा अपलाइन मेरा सपोर्ट करेगा, मेरा डाउनलाइन मुझे बना के खड़े कर देगा, और वो लोगों को इन्वाइट नहीं करते हैं, इन्विटेशन नहीं देते हैं। सेमिनार चलता है, प्रेजेंटेशन चलता है, कंपनी के बारे में जानकारी दी जाती है, तो वो लोग लोगों को इनवाइट नहीं करते हैं, क्योंकि दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग जो बिजनेस है वो लोगों का बिजनेस है। तो आपको इनविटेशन देना होगा लोगों को, अपने इस बिजनेस के अंदर लोगों को इनवाइट करना होगा, क्योंकि अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं तो ये पॉइंट भी बहुत ज़रूरी है। तो अगला पांचवा पॉइंट है वो है मीटिंग्स, ट्रेनिंग्स। आपने लिस्ट भी बना ली है, इनविटेशन भी कर दिया है, अब आपको इस नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की ट्रेनिंग को अटेंड करना होगा, मीटिंग्स को अटेंड करना होगा। मैं दोस्तों अगर बात करूं तो इस वीडियो की भी, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को बीच में ही स्किप कर देंगे, पूरा वीडियो नहीं देखेंगे। और अगर आप जाके देखेंगे तो बहुत कम व्यूज़ आते हैं और उन वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आते हैं जो गंदी गंदी वीडियो होती हैं, वाहियात वीडियो होती हैं, मस्खरी वाली होती है, जहां पर कोई फ़ायदा नहीं है देखने का। लेकिन जहां पर ट्रेनिंग होती है, मोटिवेशन मीटिंग होती है, ट्रेनिंग्स होती है, उनको लोग अटेंड नहीं करते हैं, स्किप कर देते हैं। तो दोस्तों अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर ज्वाइन हो गए हैं, सक्सेस होना चाहते हैं, तो आपको हर ट्रेनिंग को अटेंड करना होगा। कोई भी ट्रेनिंग आपको मिस नहीं करनी होगी, कोई भी मीटिंग मिस नहीं करनी होगी। जब आपका अपलाइन आपको बोले कि आपको मीटिंग अटेंड करनी है, आपको ट्रेनिंग में आना है, तो आपको सारे काम धाम सब कुछ बंद करके सबसे पहले ट्रेनिंग को, मीटिंग्स को अटेंड करना होगा। आज ही मैं देखता हूँ लोगों के अपलाइन अगर आपको बोलते हैं, लोगों को बोलते हैं कि भाई इस दिन फलाना दिन ट्रेनिंग रखी गई है, मीटिंग्स रखी गई है, आपको पहुंचना है, लेकिन लोग क्या है ना उसको बहाना बना देते हैं। दोस्तों कामयाबी और बहाना दोनों कभी एक साथ नहीं रह सकते हैं। जिस तरह से एक मयान के अंदर दो तलवारें नहीं रह सकती हैं, उसी तरह से कामयाबी और बहाना दोनों एक साथ नहीं रह सकते हैं। आपके अपलाइन ने बोला कि आपको ट्रेनिंग्स में जाना है, मीटिंग्स में जाना है, और आपने बहाना बना दिया कि मेरे सर में दर्द हो रहा है, मेरे पेट में दर्द हो रहा है, आज मुझे ये काम पड़ गया है, ज़्यादा ठंड पड़ रही है, गर्मी हो रही है, बरसात हो रही है, यानी कि उनको आपने बहाना बना दिया, उनको धोखा दे दिया। तो दोस्तों आपने धोखा उनको नहीं दिया है, आपने धोखा खुद को दिया है। नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर मोटिवेट होने के लिए, कुछ करने के लिए, कुछ बनने के लिए ट्रेनिंग्स का होना, मीटिंग्स का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मीटिंग्स अटेंड कर लेंगे, ट्रेनिंग अटेंड कर लेंगे, अगर आप पूरा सीख जाएंगे तो आप 100% नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर सक्सेस हो जाएंगे, क्योंकि ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सक्सेस होने का नेटवर्क मार्केटिंग में। दोस्तों अगले पॉइंट की अगर बात करूं तो वो है फॉलो अप। ये फॉलो अप होता क्या है? ये फॉलो अप भी बहुत जरूरी है। देखिए फॉलो अप की मैं अगर बात करूं, अगर मैं अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में अगर आपको समझाने की बात करूं तो फॉलो अप होता है देखभाल। यानी कि अगर मान लीजिए आपने कोई पौधा लगाया है, अब उस पौधे को ऐसा नहीं कि लगा के छोड़ देंगे और पौधा अपने आप बड़ा हो जाएगा, अपना फल देने लगेगा, ऐसा नहीं है मेरे दोस्त। उस पौधे को लगाने के बाद उसमें आपको पानी देना होगा, उसमें आपको खाद डालना होगा, उसको घेराबंदी करनी होगी, उसकी देखभाल करनी होगी, समय समय पर उसको ध्यान देना होगा, तब वो धीरे धीरे वो पौधा बड़ा होगा। बड़ा होने के बाद तब जाने के बाद वो फल देगा। जैसे मान लीजिए अगर आप पौधे को लगा के छोड़ देंगे, देखिए मैं आपको बताऊं कि जब पौधा नन्हा होता है तो उसको कोई भी चिड़िया, कोई भी पक्षी अपनी चोंच से उखाड़ के फेंक सकता है। अगर आपने उस पौधे की सही से देखभाल कर ली, अगर वो पौधा बड़ा हो गया, पेड़ बन गया, तो आप उसको कितना भी हिलाएंगे, कितना भी उसको मतलब कोशिश करेंगे उखाड़ने की, तो वो उखड़ेगा नहीं। तो सेम वैसे ही हमारी इस नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर हमारी डाउनलाइंस होती है। जब वो पहली बार इस इंडस्ट्री के अंदर ज्वाइन होती है तो वो एक नन्हे पौधे के समान होती है, नन्हे पौधे के मानिंद होती है। अगर आपने उसकी सही से देखभाल नहीं करी, आपने अगर सही से उसको फॉलोअप नहीं करा, तो कोई भी इंसान उसको इस नेटवर्क मार्केटिंग से उखाड़ के बाहर फेंक देगा। कैसे फेंक देगा? को बोलेगा इसमें कुछ होता नहीं है। अगर आपने उसका फॉलोअप नहीं किया, देखभाल नहीं करी, वो किसी ऐसे अनजान व्यक्ति से जाके मिल लेगा जो पहले नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री से नेगेटिव हुआ बैठा है। वो बोलेगा भाई कहीं कुछ नहीं होता है, सब ये ऐसे दिमाग खराब करने वाले काम होते हैं। वो नेगेटिव हो जाएगा और कंपनी को क्वाइट कर देगा, छोड़ के भाग जाएगा, चला जाएगा, क्योंकि आपने उसका फॉलोअप नहीं किया है। फॉलोअप बहुत ही जरूरी है। जब आप अपने डाउनलाइंस को ज्वाइन करा देते हैं, वो पैसा लगा देता है, काम करना स्टार्ट कर देता था, आपको लगता है ना कि अब कोई जरूरत नहीं है, अब तो ये बन जाएगा, काम करने लगेगा। नहीं मेरे दोस्त, उसका फॉलोअप करना होगा, उसकी देखभाल करनी होगी, उसको पल पल सिखाना होगा, बताना होगा, जब तक वो एक मजबूत पेड़ नहीं बन जाता है, जब तक वो दूसरे का फॉलोअप करने वाला नहीं बन जाता है तब तक अपनी उस डाउनलाइंस को छोड़ना नहीं है, उसकी देखभाल करनी है। अगर वो पेड़ बन जाएगा, जब उसका पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा नेटवर्क मार्केटिंग से, उसके चेक्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, फिर उसको कोई भी बोले कि भाई नेटवर्क मार्केटिंग में चेक्स नहीं आते हैं, पैसा नहीं आता, तो वो लोग यकीन, मतलब वो उन लोगों का यकीन नहीं करेगा क्योंकि उसको चेक्स आ रहे हैं। तो ये फॉलोअप बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगले पॉइंट की अगर बात करूँ तो वो है टीम वर्क। ये टीम वर्क ये बहुत ज़रूरी है। देखिए टीम वर्क होता क्या है? टीम वर्क होता है एक साथ मिलकर काम करना। यानी कि टीम वर्क की अगर बात करूं, जो लोग अलग अलग क्वालिटी के होते हैं, अलग अलग जगह से आए होते हैं, अलग अलग जाति धर्म के होते हैं, वो एक साथ मिलके जब टीम वर्क में काम करते हैं तो वो टीम बहुत ज़्यादा ग्रोथ करती है। मान लीजिए टीम वर्क का मतलब क्या है कि सब लोग एक साथ होकर, एकजुट होकर अगर काम करें, क्योंकि दोस्तों हर इंसान के अंदर हर क्वालिटी नहीं होती है। किसी, देखिए मैं बताऊं अगर साधारण भाषा में, तो कोई इंसान ऐसा जो अच्छा बोलना जानता है, कोई इंसान अच्छा है मतलब ऐसा है कि जो अच्छा फॉलोअप करना जानता है, कोई इंसान ऐसा जो अच्छा बिजनेस प्लान देना जानता है, कोई इंसान ऐसा जो अच्छी ट्रेनिंग देना जानता है, कोई इंसान ऐसा जो प्रोडक्ट की ट्रेनिंग अच्छे से जानता है। सबके अंदर अगर अलग अलग क्वालिटी होती है तो वो सारे लोग अगर अलग अलग क्वालिटी वाले एक साथ मिल जाएं और सब सारे साथ मिल के अगर वो टीम वर्क के साथ में काम करे तो नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर 100% लोग सक्सेस होंगे। जैसे क्रिकेट का ही उदाहरण ले लीजिए, क्या लगता है दोस्तों विराट कोहली बॉलिंग करना जानता है? नहीं दोस्तों, विराट कोहली जो है वो अच्छी बैटिंग करना जानता है। अब जसप्रीत बुमराह है, क्या लगता है वो अच्छी बैटिंग करना जानता है? नहीं दोस्तों, वो अच्छी बॉलिंग करना जानता है। महेंद्र सिंह धोनी है, क्या लगता है वो अच्छी क्या कहते हैं बॉलिंग कर सकता है? नहीं, वो अच्छी बैटिंग कर सकता है, अच्छी कीपिंग कर सकता है। तो सारे के सारे लोग अलग अलग क्वालिटी वाले सब एकजुट होके जब टीम भावना के साथ टीम में मिलके काम कर सकते हैं तो वो टीम जो है 100% जीतती है, वो 100% टीम विजेता होती है। तो आपकी जो नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की टीम है तो उसके अंदर भी टीम की भावना होनी चाहिए, टीम वर्क होना चाहिए। अगर आप टीम वर्क में काम कर लिए तो आप नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर 100% सक्सेस हो जाएंगे। तो दोस्तों ये 7 स्टेप, ये 7 स्टेप ऐसे थे जो नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर सक्सेस होने से आपको, तो दोस्तों ये नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में सक्सेस होने के लिए 7 पॉइंट ऐसे थे जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। सबसे पहला दोस्तों वह है use the products, share the products, making of list, invitation, meetings, follow up और टीम वर्क। ये 7 पॉइंट ऐसे हैं जो आपको इस इंडस्ट्री के अंदर सक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही काफ़ी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की मोटिवेशन वीडियो मैं आपको हमेशा बना के देता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट मोटिवेशन के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.